हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आपको इस स्क्रीन के ऊपर एक वीडियो नजर आ रही होगी। ये जो डॉग है बेचारा कितना परेशान हो रहा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख ही पा रहे हो कि डॉग काफ़ी ज़्यादा मूव भी नहीं कर पा रहा है, बहुत ही प्रॉब्लम आ रही है उसको। और जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है और टाइटल में भी देखा है कि वीडियो किस टॉपिक के ऊपर होने वाली है, तो आज हम बात करेंगे symptoms of vestibular disease in dog. Basically हम इसको डिजीज नहीं बोल सकते, ये एक टाइप की कंडीशन होती है। तो vestibular कंडीशन होती है ये dogs के अंदर, तो वो क्या होती है आज मैं आपको थोड़ा-थोड़ा पॉइंट बताऊंगा। देखो डिटेल वीडियो ये नहीं है, डिटेल वीडियो हम आपको क्लासेस के वे में देंगे, यानी आपको कंप्लीट क्लासेस प्रोवाइड की जाएगी कि ये diseases है, किस वजह से होती है, क्या उसके सिम्टम्स है, क्या उसका treatment रहेगा जो आपके veterinary doctor परफॉर्म करेंगे। लेकिन इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे सिर्फ ओनली सिम्टम्स क्या नजर आते हैं, because बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, बहुत सारे ऑनर कंफ्यूज हो रहे हैं कि यार मेरे डॉग को ये क्या प्रॉब्लम हो रही है, मेरा डॉग ऐसा क्यों कर रहा है। तो उनके सभी डाउट्स इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे सिम्टम्स को देख के। तो मैं आशा यही करूंगा इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है, because ये एक सीरियस सिचुएशन है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, vestibular से आपके नाम से ये नजर आ रहा होगा कि vestibular तो एक सिस्टम होता है। अब ये जो vestibular सिस्टम होता है सभी की बॉडी के अंदर पाया जाता है। बेसिकली इसका जो काम होता है बैलेंस करने का, यानी पूरी बॉडी को बैलेंस करके रखता है। और अगर मैं बात करता हूं थोड़ा सा इसको डीप लेके जाऊं तो इसके दो कंपोनेंट आपको देखने को मिलते हैं। एक कंपोनेंट होता है सेंट्रल कंपोनेंट और दूसरा होता है पेरिफेरल कंपोनेंट। और अगर मैं बात करता हूं सेंट्रल कंपोनेंट की, तो सेंट्रल कंपोनेंट में हमारा ब्रेन होता है। और अगर मैं बात करता हूं पेरिफेरल की, पेरिफेरल के अंदर आपको मिडल ईयर देखने को मिलेगा और इनर ईयर देखने को मिलेगा। जैसा कि आपको ये फोटोग्राफ भी नजर आ रही होगी, इसमें क्लैरिफाई किया गया है कि ये मिडल ईयर है और ये साथ में हमारा इनर ईयर है, जो कि एक पेरिफेरल कंपोनेंट का एक पार्ट रहेगा। तो बेसिकली मेरे प्यारे दोस्तों, ये हमारा vestibular सिस्टम होता है, जो कि मैंने आपको शॉर्ट टर्म में बता दिया। अब मेन पॉइंट पे आते हैं कि सिम्टम्स क्या शो होते हैं जब डॉग को vestibular डिजीज हो या vestibular की कंडीशन हो। सबसे पहले तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा, स्टार्टिंग में डॉग को क्या हो रहा था, बॉडी का बैलेंस लॉस हो गया था, यानी डॉग चलता चलता गिरना स्टार्ट कर देगा, डिसओरिएंटेशन हो जाएगी, यानी जो अपनी वो डायरेक्शन में सीधा चलना चाह रहा है लेकिन वो दाएं या बाएं मुड़ने की कोशिश करेगा, ये वो ऑटोमेटिक ही गिर जाएगा उस पोजीशन में। और एक और इसमें बिल्कुल ही एक फैमिलियर और एक एक्यूट सिम्टम जो देखने को मिलता है, टिल्ट हेड, यानी जो हेड होता है वो टिल्ट रहेगा, एक साइड में झुका के रखेगा। और एक बात और बता दूं, जिस साइड में उसका हेड जो टिल्ट किया है ना, उसी साइड में उसकी बॉडी गिर जाएगी, चलते चलते गिर जाएगी। और कई बार ये भी देखने को मिलता है डॉग खड़े होने में प्रॉब्लम आती है, डॉग को चलने फिरने में प्रॉब्लम आती है, या वो चलते फिरते गिर जाएगा। एक आपको देखने को मिलेगा एक इरेगुलर टाइप की जर्किंग मूवमेंट नजर आएगी आपको आईज के अंदर, यानी बिल्कुल ही आंखें जो फड़फड़ाती हुई नजर आएंगी, जैसे ऐसे अप डाउन अप डाउन करेगा। और कई बार तो जैसे आपको ऐसा लगेगा कि मेरी तरफ देख रहा है, यानी मेरी तरफ देख के वो रिस्पॉन्स तो दे रहा है लेकिन वो देख कहीं और रहा होता है, यानी उसकी आईज की जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाती है।
तो बेसिकली ये जो सारा का सारा डिपेंड करता है बैलेंसिंग के ऊपर, क्योंकि बॉडी इंबैलेंस हो चुकी है vestibular Disease की वजह से। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसके अगर हमें कॉजेस के बारे में बताऊं तो बहुत सारे कॉजेस आपको देखने को मिलेंगे। ये एक डिटेल्ड वीडियो नहीं है, इस टॉपिक के ऊपर डिटेल्ड वीडियो हम लेके आएंगे, उसमें हम आपको कंप्लीटली बता देंगे। इस वीडियो में मैंने आपको सिम्टम्स बताया है। और अगर मेरे प्यारे दोस्तों आप अपने डॉग को इस डिजीज से बचाना चाहते हो तो इमीडिएटली आपको नियर बाय वेट के पास जाना है, अच्छे से डायग्नोज करवाना है और टाइम रहते उसका treatment स्टार्ट करवा दो। अब मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है कि अगर मिडल ईयर में, इनर ईयर में किसी तरह का कोई इन्फेक्शन है तो बहुत सारी एंटीबायोटिक्स भी दी जाएंगी। कुछ स्टीरॉइड्स भी होते हैं जो कि veterinary doctor ही रिकमेंड करते हैं, जो कि आपके डॉग के लिए सेफ भी प्रूफ होते हैं और वो भी दिए जाएंगे। कुछ सेलाइंस भी लगाई जाएंगे, यानी सेलाइन जो हमारे एनएसएस होते हैं, डीएनएसएस, डीएस, डीएनएस है और आरएल है, बेसिकली हम बोलते हैं ना जिसको नॉर्मल सेलाइन सॉल्यूशन, तो वो भी दिया जाता है। तो ये सारा का सारा treatment डायग्नोसिस के ऊपर डिपेंड है कि आपके veterinary doctor क्या उसको डायग्नोस कर रहे हैं। और मेरे प्यारे दोस्तों टाइम रहते अगर आपने इलाज करवा लिया तो आपके डॉग को इस डिजीज से बिल्कुल ही राहत मिल जाएगी। पूरी लाइफ टाइम के दौरान ये डिजीज आपके डॉग की बॉडी के अंदर आएगी ही नहीं। तो प्लीज मेरे प्यारे दोस्तों इस डिजीज को जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर ऐसा सिम्टम आपके डॉग के अंदर नजर आ रहा है तो इमीडिएटली अपने डॉक्टर के पास जाओ, अच्छे से उनका एक प्रिस्क्रिप्शन लो और पूरी एक मेडिसिन को एक कंटिन्यू एक वे में, एक रेगुलर एक वे में फॉलो कीजिए। तो मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए 10% तो बेनिफिशियल जरूर रही होगी। तो मैं आशा करूंगा आप इस वीडियो को जरूर लाइक भी करेंगे और कमेंट भी करेंगे और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करेंगे जो कि हमको बहुत ही ज्यादा पसंद आएंगे। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।